देखो मेरे भाई, शून्यों की संख्या निकालना, यानी इसका अगर हम गुणा करें तो लास्ट में कितने शून्य आएंगे, ये आपको बिना सवाल हल करे बताना है, क्योंकि परीक्षा में मेरे यार टाइम बहुत कम होता है, वक्त बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखना। वक्त नूर को भी बेनूर बना देता है, वक्त नूर को भी बेनूर बना देता है, वक्त हुजूर को भी फकीर बना देता है। वक्त की कदर करना सीख ले ऐ बंदे, क्योंकि वक्त ही है जो कोयले को भी कोहिनूर बना देता है। तो वक्त की कदर एग्जाम में होती, क्योंकि एग्जाम में पांच से दस सेकंड मिलता है, मुश्किल से पांच सेकंड एक क्वेश्चन के लिए, और तुम पंद्रह मिनट अगर जोड़ घटाओगे तो टाइम बीत जाएगा। इनको गुणा करिए, पांच अठे चालीस दूना अस्सी, अरे ऐसे भी गुणा कर लो, पांच दूना दस अठे अस्सी, अस्सी का इसमें गुणा करोगे तो आठ सौ आएगा। यानी इसका जो गुणनफल आया आठ सौ, इसके जो गुणनफल में जीरो की संख्या कितना है, दो है। यानी अगर क्वेश्चन में आपसे पूछा जाए कि eight into five into two into ten के गुणनफल के अंत में कुल कितना शून्य है, तो दो। इनको बिना गुणा करे बताना था, क्योंकि ये तो छोटा था, आप कर लिए। अभी अगर बड़े बड़े क्वेश्चन आएंगे तो Multiple करने में टाइम लगेगा ना। एक और एग्जांपल देखिए, जैसे मैंने लिखा दस गुणा बीस गुणा चार गुणा यहां पर पांच, समझना, इनके गुणनफल के अंत में कुल कितने शून्य आएंगे, बिना Multiple करे बता सकते हो? आज जो मैं क्लास में पढ़ाऊंगा वही चीज पढ़ाऊंगा, आपको बिना हल किए आंसर दे देना है। चलो बताओ, ऑप्शन देता हूं, बोलो फट से कमेंट करके बताओ, मैं सबका कमेंट देख रहा हूं, घबराना नहीं चाचा लोग। आ, इसका ऑप्शन है तीन शून्य होंगे, चार होंगे, पांच होंगे और नॉन ऑफ these, इनमें से कोई नहीं। चलो कमेंट के चक्कर में ना पड़ो, कमेंट में सबका देख रहा हूं, बोलूंगा नहीं क्योंकि मुझे पढ़ाना है। चलो फटाफट, हाँ बिल्कुल बहुत अच्छे, पूनम सिंह वेरी गुड, राहुल शुक्ला बहुत अच्छे, ठीक है, प्रीतम वेरी गुड। देखो मेरे भाई अच्छा है, मुझे भी लग रहा है वही तीन आएगा, लेकिन देखो कितना आता है। देखो ये तो जीरो जीरो है, तुम्हें दिख ही रहा है, गुणा करोगे दो सौ आएगा, इनका गुणा करोगे बीस आएगा, तो मेरे भाई ये बीस हो गया ना, चार पंचे बीस। अब क्या करना है, इनका गुणा करोगे तो चार सौ हो जाएगा ना, बीस का बीस में गुणा करोगे चार सौ हो जाएगा, चार सौ का दस में करोगे तो चार हजार हो जाएगा, तो फाइनल में कितना आएगा, चार हजार आएगा, यानी तीन जीरो आएगा। लेकिन ये सब तो छोटा छोटा है, तुम कर ले रहे हो ना यार, अभी जब लंबा चौड़ा मिलेगा तब क्या करोगे। जैसे मान लीजिए मैंने क्वेश्चन दिया, आ, एक मिनट आप लिखो, पहले क्वेश्चन लिखो, जब तक जरूरत नहीं समझ में आएगी तब तक तुम ट्रिक सीखोगे नहीं मेरे भाई। देखो यहां पे समझो, जैसे क्वेश्चन है twenty five, sixty four, sixty and six two five के गुणनफल के अंत में कुल कितना शून्य आएगा बताओ। इसमें नानी मामी मौसी चाची याद आ जाएंगी, नहीं आएगा ये। क्यों? क्योंकि ये इसके जितना इसके जितना आसान नहीं इसका Multiple करना। अब बताओ, कोशिश करो एक बार, देखते हैं कि आप कितना बेहतरीन कोशिश कर रहे हो। चलो देखो मेरे भैया, यहाँ पर ना थोड़ा सा बात अलग है। ऑप्शन मैं आपको दे दूँ तो लिख लो। ऑप्शन बताओ, सात शून्य आएँगे, नौ आएँगे, आठ आएँगे या चार शून्य आएँगे? कितने आएँगे? बोलो। देखिए इसका आंसर आएगा कितना पता है? सात शून्य आएँगे। कैसे आएँगे वो मैं सब में बता रहा हूँ। इनका गुणा करोगे तो तीन करोड़ आएगा, Multiple करोगे तीन करोड़ आएगा, तीन के बाद में सात शून्य रहेगा। तीन के बाद में अगर पाँच शून्य लगाओगे तो तीन लाख हो जाएगा, दो शून्य और आ जाएगा तो तीन करोड़ हो जाएगा। ठीक है, कैसे होगा इसका पूरा रूल मैं स्क्रीन पर लिखवा रहा हूं, लिखो चार पाँच लाइन में, फिर आपको विस्तार से ट्रिक समझ में आ जाएगी। लिखिए, जितनी दफा देखूँ तुझे। हाँ तो इसको लिखिए फटाफट। जब भी दो गुणे पांच का संयोग बनेगा तभी लास्ट में शून्य का निर्माण होगा। और ये आप सबको पता है कि भैया शून्य का निर्माण तभी होता है जब हम दो गुणे पांच कहीं करते हैं तब, इसके अलावा कभी भी जीरो नहीं बनता है। बोलो कहीं बनता है क्या? दो गुणे तीन करोगे, चार गुणे नौ करोगे, पांच गुणे सात, कुछ भी करोगे कहीं जीरो नहीं आएगा। तो इसको फट से तीनों लाइन लिखिए, अभी समझाता हूं। जब भी दो गुणे पांच आएगा तो शून्य का निर्माण होगा। संख्याओं का गुणनफल करते समय दो गुणे पांच जितनी बार आएगा दाहिनी ओर उतने ही शून्य बढ़ेंगे। तीसरा नंबर, संख्याओं के गुणनफल में हम दो और पांच की घातें देखते हैं, जिसकी घात कम होगी दो गुणे पांच के उतने ही जोड़े बनेंगे, अर्थात दाहिनी ओर उतने ही शून्य होंगे। इनको लिख लीजिए, अभी मैं जब क्वेश्चन करवाऊंगा तो बोलूंगा कि नियम नंबर सी देखो बी देखो, इनको देखना पड़ेगा। जल्दी स्क्रीनशॉट लीजिए अगर आप यूट्यूब पर देख रहे हैं। अगर आप इसे एप्लीकेशन में देख रहे हैं तो आप इसका वीडियो रोक करके लिखिए, स्क्रीनशॉट मत लीजिए। क्यों? क्योंकि आपसे हम ज्यादा मेहनत करवाएंगे जो कोर्स ज्वाइन किए हैं, उन्हें सिखाना हमारा परम कर्तव्य है। और आप लोग तो स्क्रीनशॉट लेके रख भी सकते हो। चलो एप्लीकेशन वाले नहीं ले पाएंगे स्क्रीनशॉट, बिल्कुल नहीं, वो लिखें तुरंत लिखें, जल्दी करो, आगे बढ़ें। अगला पॉइंट लिखिए जल्दी से फट से। नेक्स्ट डी नंबर, क्रमागत संख्या के गुणनफल में दो से कम पांच की संख्या होती है। अगर कहीं भी क्रमागत संख्या का गुणनफल दिया होगा तो उसमें दो की संख्या ज्यादा होगी, पांच की कम होगी। अभी आगे क्वेश्चन करेंगे तो सब क्लियर हो जाएगा। जितने पांच होंगे दो गुणे पांच के उतने ही जोड़े बनेंगे और दाहिनी ओर कुल गुणनफल में उतना ही शून्य होगा, ये बात ध्यान रखना है। यानी दो गुणे पांच में से, सॉरी दो और पांच में से जिसके मतलब जोड़ों की संख्या कम होगी लास्ट में उतना ही शून्य होता है। अभी क्वेश्चन करेंगे सब क्लियर हो जाएगा। अगला, क्रमागत विषम संख्या के गुणनफल में पांच तो आता है किंतु दो नहीं आता है। आप देखो कोई भी अगर विषम संख्या है, जैसे मान लो आप पैंतालीस ले लो या पैंतीस ले लो या उनचास ले लो, तो ये सभी विषम संख्याएं हैं। इसमें पांच तो आप ले आओगे, जैसे पांच गुणे नौ, पांच नौ पैंतालीस, या पांच गुणे तीन गुणे तीन, पांच तिया पंद्रह तिया पैंतालीस, तो इसमें पांच तो आ रहा है लेकिन इसमें दो नहीं आएगा।
जो विषम संख्या है उसके गुणनफल में कभी दो नहीं आएगा, और जब दो नहीं आएगा तो दो गुणा पाँच का कोई जोड़ा ही नहीं बनेगा, और फिर विषम संख्याओं का गुणा करने पर कभी भी लास्ट में शून्य नहीं आता है। ठीक है, कोई भी विषम संख्या आपस में गुणा करो लास्ट में कभी शून्य नहीं आएगा। इसको लिखिए, क्वेश्चन पे चलते हैं, फिर और अच्छे से क्लियर होगा। जल्दी करें, कमेंट के चक्कर में ना पड़े। रिंकी कुमारी, हाँ कमेंट आपका आ रहा है। दीपिका, मनोज साहू, सबका कमेंट आ रहा है, परेशान ना रहें, सबका नाम नहीं बोला जा सकता। आगे क्लास देखें, कोई डाउट होगा तो कमेंट करें। चलिए फटाफट क्वेश्चन करिए। कह रहा twenty five into sixty four into six zero into six two five के गुणनफल के दाहिनी ओर कितने शून्य होंगे? कंप्लीटली इनका Multiple करोगे तो लास्ट में कितने जीरो आएंगे ये आपको बताना है। बहुत सिंपल है, आइए मैं बताता हूं। देखो मेरे भाई, सबसे पहले इनके फैक्टर कर लीजिए आप। देखिए इसको पांच गुणे पांच करेंगे ना तो आपको पता है इसको जब पांच गुणे पांच करोगे बेसिक कितना आपको आता है तो पांच का घात दो आएगा, सही बात है ना। इसको दो गुणे दो करोगे अगर चौसठ को मेरे भाई तो सिक्सटी फोर को हम दो का घात छह लिख सकते हैं। इतना बेसिक गणित आपको आती है कि चौसठ को हम दो का घात छह लिख सकते हैं, इसमें कोई डाउट नहीं होना चाहिए, है ना। इसको हम क्या लिख सकते हैं साठ को, साठ को देखो दो गुणा दो यानी एक बार दो से भाग करेंगे तीस आएगा। आ, इसे मुझे लग रहा है कि दो का घात दो लिख सकते हैं, दो दूना चार तीन बारह पंचे साठ ना, हम्म ये हो सकता है। आ, देखो कुल मिलाकर के मोटा मोटा अगर हम हिसाब करें, एक बार थोड़ा विस्तार से कर ही देते हैं। देख लो इसको तो मैंने सीधा सीधा लिख दिया, इसको भी लिख दिया, इसको मैं लिख ले रहा हूं दो दूना चार तीन बारह पंचे साठ, ठीक है। और 625 को हम पांच की घात के रूप में लिख सकते हैं, कितनी बार, पांच बार होगा क्या? देखो पांच पचम पच्चीस, पंचे एक सौ पच्चीस, पंचे छह सौ पच्चीस, चार बार होगा ना यार, करके देखो। अरे पच्चीस पच्चीस हम पे छह सौ पच्चीस होता है ना, तो पांच का घात चार होगा, यानी हम इसे फाइव का पावर फोर लिख सकते हैं। अब समझना, ये चार घात, ये एक घात, ये दो घात, और यहां पे देखना इनको सबको वही तो हिसाब करना है ना, हमें पांच और दो की घातें निकालनी है फाइनल में। तो पांच का घात देखो दो, एक तीन और चार सात, यानी पांच का घात सात, दो का घात कितना आ जाएगा छह दो आठ, और ये तीन अकेले है, लेकिन हमें इस तीन से कोई मतलब नहीं है, इसको हम लिखें या ना लिखें। जैसे मैं ऑलरेडी आपको पहले बता चुका हूं कि इसमें सिर्फ और सिर्फ दो और पांच से मतलब है, उनकी घातों से मतलब है, बाकी किसी से कोई मतलब नहीं होता है, कोई रहे या जाए। जैसे शादी में आपने देखा है बारात जाती है ना, तो केवल दुल्हा और दुल्हन से मेन मतलब रहता है, हाँ उसके माता पिता से भी रहता है, लेकिन उतना ज्यादा नहीं, बाकी बाराती रहे या रात में भाग जाए कोई मतलब नहीं।
समझ रहे हो ना? मुख्य वही होते हैं। तो वैसे क्या है, ये दोनों दुल्हा दुल्हन मान लो इनको बस। इसमें अभी रूल में क्या लिखा, पीछे पलटो। लिखा था कि आ, इनके संग, जो संख्याओं के गुणनफल में हमेशा दो की जो संख्या है वो ज़्यादा होगी, पाँच की कम होगी, और पाँच की घात जितनी होगी उतने ही शून्य होंगे लास्ट में ना। तो इसमें देखो इसकी घात ज़्यादा है ना, इसकी कम है, तो जितना इसकी घात है वही आंसर है। आप लिखेंगे गुणनफल के अंत में सात शून्य होंगे। कितने? सात शून्य होंगे। देखिए इनका Multiple नहीं करना पड़ा, कितना आसानी से आ गया ना। तो परीक्षा में कैलकुलेशन तेज होने के लिए आपका बेसिक बहुत बेहतरीन होना चाहिए। जैसे मैंने चौसठ को दो का घात छह लिख दिया तो तुम्हें कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। 625 को पांच का घात चार लिख दिया, ये तुम्हें इतना आना चाहिए मेरे भाई।